Hello friends, welcome to my YouTube channel AIS Educations. और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ignou का री रजिस्ट्रेशन फॉर्म जुलाई 2021 एडमिशन सेशन के लिए कब ओपन होगा और कौन-कौन विद्यार्थी री रजिस्ट्रेशन करने के लिए एलिजिबल होंगे, यानी कि किन-किन विद्यार्थियों के लिए मैंडेटरी है कि वो अपना री रजिस्ट्रेशन यानी कि सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर के एडमिशन्स अपने करें। तो इसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स मैं एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन जिससे पहले वीडियो में स्टार्ट करूं, जो भी स्टूडेंट्स हमारा चैनल AIS EDUCATIONS पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें, ताकि ignou से जुड़े अपडेट्स के जो भी वीडियोज और क्लासेस के वीडियोज हम अपलोड करें वो आप लोगों तक इमीडिएटली पहुंच सके। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे WhatsApp Group और टेलीग्राम ग्रुप के लिंक दिए जा रहे हैं, जिन पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं ताकि आप लोगों तक ignou के अपडेट्स इमीडिएटली पहुंच सके। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि अभी जैसा कि मैं आपको बता दूं कि ignou का जनवरी 2021 के लिए रजिस्ट्रेशन क्लोज हो चुका है और री रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट 31 मार्च 2021 थी। उसके बाद अभी जुलाई 2021 एडमिशन सेशन के लिए री रजिस्ट्रेशन ओपन होना है। और जनरली देखा जाए तो पिछले कुछ वर्षों से री रजिस्ट्रेशन जनरली अप्रैल के महीने में ओपन होता था और उसके लिए पहले 30 जून और 15 जुलाई मैक्सिमम एक्सटेंशन होकर लास्ट डेट रहती थी। लेकिन अब की बार कोविड नाइन्टीन का जो सिनेरियो चल रहा है, इसके कारण सारे एडमिशन्स डिले होते जा रहे हैं, सारे एडमिशन्स डिले हुए हैं पीछे, और इवन रजिस्ट्रेशन फॉर्म भी डिले हुआ है लास्ट टाइम भी। लेकिन अभी ये उम्मीद है कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म अभी लगभग 15 मई से पहले आपका ओपन हो जाएगा और इसकी लास्ट डेट 30 जून तक निर्धारित रहेगी, ऐसा माना जा सकता है। जनरल सिचुएशन यही है, चांसेस यही है कि आप लोगों का रजिस्ट्रेशन फॉर्म 15 मई से पहले पहले ओपन हो जाएगा और लास्ट डेट उसकी 30 जून के आसपास रखी जाएगी। तो री रजिस्ट्रेशन उन सभी विद्यार्थियों को करना जरूरी है जिन्होंने कि जुलाई 2020 एडमिशन सेशन में ignou में ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन के फर्स्ट ईयर या फिर ग्रेजुएशन के सेकंड ईयर में एडमिशन लिया था, वो अपना थर्ड ईयर के लिए यानी कि नेक्स्ट कंजिक्यूटिव ईयर के लिए अपना एडमिशन करें। और री रजिस्ट्रेशन करने के लिए ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपने टर्म एंड एग्जाम में अपीयर हुए हो, ऐसा ज़रूरी बिल्कुल भी नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, जिन विद्यार्थियों ने जुलाई 2020 में फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया था तो उनके सेकंड ईयर के एग्जाम जून 2021 टर्म एंड एग्जामिनेशन में शेड्यूल्ड हैं और वो री रजिस्ट्रेशन अपना मई में भी कर सकते हैं और मई में ही उनको कर लेना चाहिए, क्यों ताकि उनका सेकंड ईयर का स्टडी मटेरियल टाइमली उनके पास आ सके वह और टाइमली उनका सेशन भी इजीली कंप्लीट हो सके, कोई भी उसमें दिक्कत ना हो। तो एडवाइस यही किया जाता है कि आप लोग अपना टाइमली री रजिस्ट्रेशन कर लें। जैसे ही री रजिस्ट्रेशन का फॉर्म ओपन होगा, मैं वीडियो के द्वारा आप लोगों को अपडेट दूंगा, तभी आप लोग इमीडिएटली अपना री रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। और कंप्लीट वीडियो भी मैं बनाऊंगा स्टेप बाय स्टेप कैसे करते हैं, पहले भी बना चुका हूं, पुराने वीडियोस भी पड़े हैं, वो भी आप प्रीफर कर सकते हैं इस चैनल पे, क्योंकि प्रोसेस जनरली सेम रहता है, उसमें कोई भी वेरिएशन नहीं होता है। तो और बात करें टर्म एंड एग्जाम फॉर्म की, तो अभी ignou के कल वीसी ने एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि ignou के एग्जामिनेशन पोस्टपोन भी किए जा सकते हैं। तो अभी हो सकता है कि एग्जामिनेशन फॉर्म में थोड़ा और डिले हो, लेकिन जैसे ही कोई भी ये फॉर्म ओपन होंगे मैं वीडियो के द्वारा आप लोगों को अपडेट दूंगा। तो जो भी स्टूडेंट्स हमारा चैनल AIS EDUCATIONS पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर प्रेस करें ताकि जो भी अपडेट्स हम अपलोड करें आप लोगों तक पहुंच सके।